Free online crash course Sushruta Samhita part four. दोस्तों, आज का वीडियो दो या तीन मिनट का ही होगा और लेकिन इसमें जो क्वेश्चंस हम कवर करेंगे वो कई बार पूछे जा चुके हैं। सो इस वीडियो को आप रिपीटेडली सुनिए ताकि आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एग्जाम में अगर आएँ तो मिस ना हो जाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिना भोजन करवाए शस्त्रकर्म करने योग्य रोगी, मतलब एनपीओ की कंडीशन में, नोट not पर ओरल, जिसमें खाली पेट रखवाया जाता है, ऐसी कंडीशन में कौन-कौन सी सर्जरीज करनी चाहिए? मूढ़गर्भ, अश्मरी, अर्श, उदर, मुखरोग, भगंदर। मतलब अर्श और भगंदर, अश्मरी, उदर रोग, मुख रोग एंड मूढ़गर्भ। कुवैद उत्पत्ति में प्रमुख कारण क्या होता है? नृप दोष, मतलब राजा की कमी। राजा ने प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं बनाए होते, इसलिए क्वैकरी चलती है। व्रण की पट्टी खोलना हेमंत, शिशिर व वसंत में तीन-तीन दिन में खोलनी चाहिए, मतलब कि हर तीसरे दिन बैंडेज खोल के दोबारा से ड्रेसिंग करनी चाहिए। शरद, ग्रीष्म और वर्षा में दो-दो दिन पे। और इसके अलावा दोष एंड ऋतु के अकॉर्डिंग अगर देखें कि रक्त और पित्त प्रधानता है रोगी के शरीर में और शरद ऋतु है, तो एक ही दिन में, एक ही दिन में दो बार बैंडेज करनी चाहिए। और इसके अलावा विभिन्न ऋतुओं में पुष्पित वृक्ष, कौन सी ऋतु में कौन सा वृक्ष पुष्प देता है? हेमंत में लोद्र, प्रियंगु, पुन्नाग। वसंत में पलाश, कमल, बकुल, आम्र, अशोक। आम का फल वसंत में होता है। एंड प्रावृत में कदम्ब, नीब, कुटज, सर्ज, केतकी। प्रावृत में केतकी अगर देखें आप ऐसे भी याद कर सकते हैं जैसे वाटर फिल्टर का काम करता है, तो प्रावृत मतलब वर्षा ऋतु में केतकी वृक्ष पुष्पित होता है। और मैं रिपीट कर देती हूँ इसे, हेमंत में लोद्र, प्रियंगु, पुन्नाग, वसंत में पलाश, कमल, बकुल, आम्र, अशोक, प्रावृत में कदम्ब, नीब, कुटज, केतकी, सर्ज। वात का शमन और शेष दोष, वात का शमन और शेष दोषों का शमन इसमें संशोधन का निर्देश है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप रिपीटेडली सुनिए ताकि आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस याद हो जाएं। और इसके अलावा एक और क्वेश्चन है, प्रमुख यंत्र और उनके कर्म में अगर हम नेक्स्ट वीडियो में इसको हम लेंगे, बट क्वेश्चन ये कई बार आ चुका है कि यंत्र के आचार्य सुश्रुत ने संख्या कितनी बताई है। यंत्र 101 होते हैं और ये छः प्रकार के होते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you for listening and मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।